Welcome to my YouTube channel. आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे control and coordination. Control and coordination में हम डिस्कस करेंगे the most important question which is very important for board purpose. First MCQs is a cell in a sense organ which is sensitive to a particular type of stimulus is called. पहले तो यहाँ पे समझ लेते हैं ये स्टिमुलस का मतलब क्या होता है। स्टिमुलस का मतलब होता है जैसे कि अगर हमें चोट लग गई इस व्हाइट बोर्ड से तो क्या होगा, व्हाइट बोर्ड क्या हो गया, स्टिमुलस हो गया। ये क्या हो गया, स्टिमुलस हो गया। जैसे हमें चेयर से चोट लग गई तो चेयर क्या हो गया, स्टिमुलस हो गया। ठीक है, तो जब स्टिमुलस हमारी बॉडी पे मतलब कभी भी हमें चोट लगती तो ऐसा कौन सी चीज़ हमारी बॉडी में प्रेजेंट होती है जो ब्रेन तक मैसेज ले जाती है, या हम बोल सकते हैं उसको बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। किसके लिए सेंसिटिव होती है, स्टिमुलस के लिए सेंसिटिव होती है। पहला ऑप्शन दिया है इंटर रिसेप्टर, दूसरा इफेक्टर, तीसरा रिसेप्टर, चौथा दिया एक्सेप्टर। रिसेप्टर हमारी बॉडी में जगह जगह पे क्या प्रेजेंट होता है, रिसेप्टर प्रेजेंट होता है। ये रिसेप्टर करता क्या है, ये रिसेप्टर जो एक प्रकार से सेंसिटिव ऑर्गन की तरह ऐड करता है और क्या करता है, सेंस करता है। जो हमें चोट लगती है उसको सेंस करता है, फिर हमारे ब्रेन तक मैसेज को ट्रांसफर करता है। So the correct answer is C. The next question is which of the following can not be considered a receptor. हमें बताना इन चारों में से किसको हम रिसेप्टर नहीं कहेंगे। ईयर, ईयर क्या करता है, रिसेप्टर की तरह ऐड करता है। हमारा नोज भी रिसेप्टर की तरह ऐड करता है, हमारा आई भी रिसेप्टर की तरह ऐड करता है। तीनों है क्या, तीनों एक प्रकार के सेंस ऑर्गन है, बट हमारा जो मसल्स होता है वो कभी भी रिसेप्टर की तरह एक्ट नहीं करता है। So the correct answer is C. The next question is one of the following act as endocrine gland as well as an exocrine gland. This one is, इन चारों में से ऐसी कौन सी ग्लैंड है जो कि इंडोक्राइन ग्लैंड और एक्सोक्राइन ग्लैंड दोनों की तरह एक्ट करती। अगर हम बात करें कि इंडोक्राइन ग्लैंड को क्या बोलते हैं, डक्टलेस ग्लैंड। क्या बोलते हैं, डक्टलेस ग्लैंड। और एक्सोक्राइन ग्लैंड को हम क्या बोलते हैं, डक्ट ग्लैंड। क्या बोलते हैं, डक्ट ग्लैंड। पहला ऑप्शन दिया है सलाइवरी ग्लैंड, दूसरा है पैंक्रियाज, तीसरा है पिट्यूटरी, चौथा है पैराथायरॉयड। ये पैंक्रियाज ही एक ऐसा ग्लैंड है जो एक्सोक्राइन ग्लैंड के साथ साथ इंडोक्राइन ग्लैंड की तरह एक्ट करता है। मींस इंडोक्राइन और एक्सोक्राइन ग्लैंड दोनों की तरह एक्ट करता है। तो हमारी पूरी बॉडी में पैंक्रियाज ही एक ऐसा ग्लैंड होता है जो एक्सोक्राइन ग्लैंड और इंडोक्राइन ग्लैंड दोनों की तरह एक्ट करता है। So the correct answer is B. The next question is iodine is necessary for the synthesis of which of the following hormone. Iodine कौन से हार्मोन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, मींस कौन से हार्मोन की सिंथेसिस करता है। पहला ऑप्शन है एड्रेनलिन, दूसरा है ऑक्सिन, तीसरा है थायरॉक्सिन और चौथा दिया गया इंसुलिन।
आयोडीन क्या बनाता है? थायरॉक्सिन हार्मोन बनाता है। किसके अंदर बनाता है? थायराइड ग्लैंड के अंदर थायरॉक्सिन हार्मोन की प्रिपरेशन में कौन हेल्प करता है? Iodine. So the correct answer is C. The next question is the spinal cord originated from. Spinal cord कहाँ से ओरिजिनेट होता है? पहला ऑप्शन है सेरिब्रम, दूसरा है सेरिबलम और तीसरा है मेडुला और चौथा दिया गया है पोन्स। स्पाइनल कॉर्ड का ओरिजिनेशन कहाँ से होता है? ओरिजिनेशन होता है इसका मेडुला से होता है। So the correct answer is C. The next question is the involuntary action in the body are control by. हमारी बॉडी में जितने भी इनवॉलेंट्री फंक्शन होते हैं उनको कंट्रोल कौन करता है? पहला ऑप्शन है मेडुला इन फोर ब्रेन, दूसरा है मेडुला इन हिंड ब्रेन, तीसरा है मेडुला इन स्पाइनल कॉर्ड, चौथा है मेडुला इन मिड ब्रेन। जितने भी इनवॉलेंट्री एक्शन होते हैं हमारी बॉडी में उनको कंट्रोल करता है medulla in hind brain. Means जो मेडुला में हिंड ब्रेन प्रेजेंट होता है वो कंट्रोल करता है। So the correct answer is B.